हरे कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को गंगा दशहरा मनाया जाता है। इस वीडियो में हम आपको गंगा दशहरा की पूजा विधि बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स 2024 में 16 जून दिन पड़ रहा है रविवार का। इस दिन गंगा दशहरा मनाया जाएगा। गंगा दशहरा के दिन कहते हैं कि गंगा स्नान करना, दान करना और दीप दान करने का बहुत ही ज़्यादा महत्व होता है। तो फ्रेंड्स, गंगा दशहरा के दिन गंगा मैया धरती पर अवतरित हुई थी भागीरथी जी की तपस्या के कारण। तो अगर आप किसी कारणवश गंगा जी के पास नहीं जा सकते हैं तो आप अपने घर में ही कृत्रिम गंगा बना करके भी उनका पूजन कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए आटे के दीपक तैयार किए हैं और 10 की संख्या का गंगा दशहरा के दिन विशेष महत्व होता है। तो हमने यहाँ पे 10 दीपक बना के तैयार किए हैं। आप इसकी जगह मिट्टी के भी दीपक ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, गंगा जी में आटे के दीपक दान करना बहुत अच्छा होता है, जिससे कि बाद में उन्हें मछलियाँ खा सकें। तो आप देखिए दीपक हमने साइड में रख दिए हैं तैयार करके। उसके बाद देखिए हमने ली है यहाँ पर पीतल की थाली और गंगा जल। आप थाली की जगह परात ले सकते हैं, लेकिन जिसमें आप भोजन करते हैं वो थाली आप ना लें। तो परात सबसे ज़्यादा शुद्ध होती है, तो आप परात भी ले सकते हैं, या फिर जो भी भगवान को स्नान कराने के लिए जो पात्र है आप वो ले सकते हैं, मिट्टी का कोई पात्र ले सकते हैं। उसमें सबसे पहले देखिए हमने गंगा जल डाला और उसको ताज़ा शुद्ध जल से हमने भर दिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर ले रहे हैं शिवलिंग। आप शिवलिंग की जगह फ़ोटो भी ले सकते हैं शिव पार्वती का, अगर शिवलिंग ना हो तो। और शिवलिंग का ये जो होती है ना जलाधारी, इसको आप ध्यान रखें कि ये उत्तर दिशा की तरफ ही होनी चाहिए, ठीक है, इसका मुख। तो देखिए हमने शिवलिंग को विराजमान कर लिया है। साथ में हम त्रिशूल रख लेंगे भोले बाबा का। उसके बाद हम देखिए गंगाजल मिश्रित जल से पहले शिव बाबा को अभिषेक करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है कच्चा दूध, आप पंचामृत से स्नान करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, गंगा जी की पूजा करते समय शिव बाबा की पूजा हमें ज़रूर करनी होती है, क्योंकि शिव जी ने अपनी जटाओं में ही गंगा के वेग को संभाल रखा है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर गंगे हर हर गंगे, इस तरह से बोलते हुए आप अभिषेक करें। और अगर आप गंगा जी में पूजन कर रहे हैं तो वहाँ पर गंगा जी को भी आप कच्चा दूध ज़रूर चढ़ाएं। दूध से अभिषेक कराने के बाद शुद्ध ताज़ा जल से दोबारा हमें अभिषेक करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो 10 के 10 दीपक हमें एक साथ जला लेने हैं। तो फ्रेंड्स, आज के दिन आप गंगा स्नान करने अगर बाहर ना जा सकें तो घर में ही पानी में गंगा जल डालकर आप स्नान ज़रूर करें और अपने घर के मंदिर में रखी सभी मूर्ति फ़ोटो पर गंगा जल ज़रूर छिड़कें। अपने पूरे घर में आपको साफ़ सफाई करने के बाद गंगा जल ज़रूर छिड़कना है।
तो फ्रेंड्स, जो कोई भी आज के दिन गंगा स्नान करता है, दान करता है, दीप दान करता है, कहते हैं उसके दस प्रकार के पापों से उसे मुक्ति मिलती है और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो आप आज के दिन ये पूजा अपने घर में ज़रूर करें। तो हमने देखिए कुछ इस तरह से सारे दिए जैसे घाट के आसपास हम लगा देते हैं ना गंगा जी के, उस तरह से हमने लगा दिए हैं। और धूप बत्ती आप ज़रूर जला लें, धूप बत्ती जलाने से पॉजिटिविटी आती है और वातावरण भी सुगंधित हो जाता है। इसके बाद हम भोलेनाथ की पूजा शुरू करेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पे रुद्राक्ष की माला पहना रही हूँ। आप जनेऊ चढ़ा सकते हैं, इसकी जगह आप वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर सकते हैं। उसके बाद देखिए चंदन से हम तिलक कर रहे हैं भोलेनाथ को, भूल कर भी हल्दी या रोली हमें नहीं लगानी है। उसके बाद बिना टूटे हुए अक्षत चावल हमें चढ़ाने हैं, देखिए कुछ इस तरह से। उसके बाद काले तिल हम अर्पित करेंगे और बिल्कुल इसी तरह से गंगा मैया का पूजन करेंगे। तो ये देखिए हाथ में रोली लेके इस तरह से हम रोली अर्पित करेंगे, चंदन अर्पित करें, रोली अर्पित करें और सफ़ेद तिल, काले तिल। इसके बाद हम भोलेनाथ को शमी पत्र अर्पित कर रहे हैं। आप यहाँ पे बेलपत्र, मदार के पुष्प, भांग, धतूरा, जो भी आपको आसानी से मिल जाए वो चीज़ें आप अर्पित करें। कनेर के पुष्प भोलेनाथ को अति प्रिय हैं तो कनेर के पुष्प हम अर्पित कर रहे हैं। इसके अलावा सफ़ेद फूलों से भोलेनाथ का पूजन किया जाता है और गंगा मैया को भी सफ़ेद फूल प्रिय हैं तो हम देखिए सफ़ेद पुष्प इस तरह से अर्पित कर रहे हैं और गंगा मैया को हम लाल रंग के पुष्प भी अर्पित करेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास गुलाब के फूल हैं तो इस तरह से अर्पित करेंगे। अगर आपके पास जौ हो तो वो आप ज़रूर से डालें गंगा जी में। कहते हैं ना जब कोई काम पूरा होता है कि हमने जौ बोए थे, इस वजह से ये कार्य पूरा हुआ। गंगा जी में जौ बोना बहुत शुभ होता है। तो देखिए हमने चारों तरफ गेंदे के फूल से सजावट कर दी है। इसके अलावा फ्रेंड्स हमें लेना है अबरक। अबरक होता है एकदम चमकीला जैसे, देखिए कुछ इस तरह से ये भोलेनाथ पे अर्पित किया जाता है। कहते हैं भोलेनाथ का इससे श्रृंगार होता है। तो आप भोलेनाथ की पूजा में अबरक ज़रूर चढ़ाया करें। पूजा की दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगा। उसके बाद देखिए हम भोग अर्पित करेंगे। तो भोग में यहाँ पे देखिए मैं बताशे का और आम का भोग लगा रही हूँ। आप दस प्रकार के फलों का भोग लगा सकते हैं, ठीक। किसी भी प्रकार की मिठाई या पूड़ी पकवान बना के भी भोग लगा सकते हैं। इसके अलावा गंगा मैया के लिए सुहाग सामग्री हमें ज़रूर चढ़ानी है। तो दस चीज़ें होनी चाहिए सुहाग सामग्री में, तो आप देख लें जो भी आपको आसानी से मिल जाए। और अगर ज़्यादा कुछ ना भी हो सके तो कम से कम सिंदूर और बिंदी आप गंगा मैया को ज़रूर अर्पित करें। इसके बाद हाथ में थोड़े से चावल या फूल लेकर के गंगा दशहरा की आप कथा सुने। कथा के बाद चावल आप गंगा जी में इसी तरह से अर्पित कर दें। उसके बाद हम करेंगे यहाँ पर लौंग कपूर से आरती। और आज के दिन आप शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं और गंगा स्त्रोत का पाठ अगर आप गंगा जी में खड़े होकर के करते हैं, ऐसा करना बहुत अच्छा होता है।
और आप इस तरह से गंगा जी के बीचों बीच भी दीपदान कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये पूजा या तो ब्रह्म मुहूर्त में करनी है या फिर संध्या के समय, क्योंकि दीपदान या तो ब्रह्म मुहूर्त में किया जाता है या फिर संध्या के समय। अंधेरे में ही दीपदान का महत्व होता है। और गंगा दशहरा के दिन आप कोई भी किसी भी तरह का पूजा पाठ घर में करा सकते हैं, हवन करा सकते हैं, क्योंकि इस दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ योग होता है। पूजा के बाद ये जो गंगा जल है ये आप किसी भी पेड़ पौधे में डाल दें। बस ध्यान रखें तुलसी जी में नहीं चढ़ाना है, क्योंकि इसमें हमने भोलेनाथ का पूजन किया है। और जो सुहाग सामग्री है ये आप अपनी सास को, नंद को या किसी भी सुहागन को दे सकते हैं। थोड़ा सा कुछ सुहाग का सामान अपने लिए भी रख लें। और जो आटे के दीपक अगर आप जलाएंगे तो पूजा के बाद आप वो गाय को या फिर चींटियों को खिला सकते हैं। और अगर आपके घर के आसपास कोई नदी, सरोवर, तालाब है तो आप संध्या के समय वहाँ पर भी दीपदान कर सकते हैं। और अपनी ही जगह पर खड़े होकर गोल घूम के पाँच या सात आप परिक्रमा ज़रूर कर लें। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट में हर हर गंगे ज़रूर लिखें। तो वीडियो का करती हूँ मैं यहीं पर एंड। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।